Hi guys, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Computer Networking के mcq questions और answers. इस वीडियो की मदद से आपका networking का सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। आप वीडियो को बस कंप्लीट देखिए। जो भी क्वेश्चन इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे, प्रीवियस एग्जाम में कई बार ये क्वेश्चन रिपीट होते हुए आए हैं, तो इनके बारे में आप जरूर पढ़ के जाइए। चलिए बिना डिले किए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है, what was the name of first computer network? First computer network का नाम क्या था? इस क्वेश्चन में ये पूछा जा रहा है। आपके पास चार ऑप्शंस यहाँ पे दिए हुए हैं। करेक्ट आंसर होगा हमारा थर्ड नंबर, अर्पानेट। ये फर्स्ट Computer Network था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्पानेट स्टैंड्स फॉर। अर्पानेट का पूरा नाम क्या होता है? ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार आया है, तो इसे आप जरूर याद करके जाइए। यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा हमारा A number, advanced research project agency network. ये फर्स्ट Computer Network का पूरा नाम होता है। पीओपी स्टैंड्स फॉर। networking में पीओपी का क्या मतलब होता है, क्या नाम होता है? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा post office protocol. Port number of POP is, POP का पोर्ट नंबर कितना होता है? तो करेक्ट आंसर यहाँ पे है हमारा ए नंबर 110। How many layers are in the OSI model? OSI model में कितने लेयर्स होते हैं? तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर होगा डी नंबर, 7 लेयर्स। अगर आपको किसी भी क्वेश्चंस का आंसर पहले से पता है तो आप उसे कमेंट में लिख दीजिए। ओएसआई स्टैंड्स फॉर, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा गया है कि ओएसआई का पूरा नाम क्या होता है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा open system interconnection, A number. Which layer provides the service to user? इनमें से कौन सा लेयर है जो यूजर को सर्विस प्रोवाइड करता है? तो करेक्ट आंसर इसका होगा सी नंबर, एप्लीकेशन लेयर, जो क्या करता है, किसी भी यूजर को सर्विस प्रोवाइड करने का काम करता है। हब इज अ, networking में हब क्या होता है, इसका क्या मतलब होता है? तो यहाँ पे राइट आंसर होगा बी नंबर, नेटवर्क डिवाइस को हम हब कहते हैं। Which of the following is required to host website? अगर आप किसी भी वेबसाइट को होस्ट करना चाहते हैं तो इनमें से किसकी ज़रूरत आपको पड़ती है? तो करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे हमारा A number, web server. Web server की मदद से आप किसी भी वेबसाइट को होस्ट कर सकते हैं।
Set of rules defines. Set of rules जो होते हैं ये किसे डिफाइन करते हैं? तो यहाँ पे राइट आंसर होगा fourth number protocol. Which protocol is used for browsing data? अगर आप किसी भी डेटा को ब्राउजिंग करना चाहते हैं तो इनमें से किस प्रोटोकॉल की ज़रूरत आपको पड़ेगी? तो करेक्ट आंसर होगा हमारा डी नंबर HTTP। कई बार एग्जाम में पूछता है what is the full form of HTTP? HTTP का पूरा नाम क्या होता है? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हम उम्मीद करते हैं कि आपको ज़रूर पता होगा, क्योंकि मैंने एक कंप्यूटर पे सेपरेट वीडियो बनाया है जिसमें 70 प्लस कंप्यूटर के फुल फॉर्म डिस्कस किए हैं। वो वीडियो आप जरूर देखिएगा क्योंकि एग्जाम में फुल फॉर्म से रिलेटेड क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आते हैं। यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा second number hyper text transfer protocol. In HTTPS the letter S stands for. HTTPS जब आप इंटरनेट यूज़ करते होंगे तो आपने कई बार देखा होगा। तो बेसिकली जो एस होता है उसका मतलब क्या होता है? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा हमारा थर्ड नंबर, सिक्योर मतलब होता है एस का। IP stands for, IP stands for क्या होता है, इसका फुल फॉर्म क्या है? करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ए नंबर, इंटरनेट प्रोटोकॉल। आप एग्जाम में ध्यान दीजिएगा, देखिए सारे ऑप्शंस जो दिए हैं सब एक जैसे ही दिख रहे हैं, सिर्फ स्पेलिंग में डिफरेंस है। अगर आप ध्यान नहीं देंगे तो गलती करके आएंगे, इसीलिए एक एक क्वेश्चन को अच्छे से रीड कीजिएगा और उसके बाद ही टिक कीजिएगा। How many versions available of IP? IP यानी कि इंटरनेट प्रोटोकॉल के कितने वर्जन्स अवेलेबल हैं मार्केट में? तो इसका करेक्ट आंसर होगा बी नंबर दो, और वो कौन-कौन से हैं ये आप कमेंट में लिख के बताएंगे। Dash is a network of networks, इनमें से कौन सा नेटवर्कों का नेटवर्क है? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? A number, internet. इंटरनेट क्या है? नेटवर्कों का नेटवर्क है। Dash was the first network based on TCP IP protocols. इनमें से कौन सा फर्स्ट नेटवर्क था जो किस पे बेस्ड था? TCP IP protocols पे। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा? फोर्थ नंबर होगा none of above, it means इनमें से कोई नहीं। Which of the following is the most common internet protocol? सबसे कॉमन इंटरनेट प्रोटोकॉल की अगर हम बात करते हैं तो वो कौन सा है? तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर होगा सेकेंड नंबर, TCP/IP कई बार एग्जाम में पूछता है TCP/IP stands for क्या होता है, इसका फुल फॉर्म क्या है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा हमारा B number, transmission control protocol, internet protocol. ये TCP/IP का फुल फॉर्म होता है, ये आप जरूर याद करके जाइएगा क्योंकि ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार आया है। TCP/IP model does not have dash layer but OSI model have this layer. इनमें से कौन सा लेयर है जो TCP/IP model के पास नहीं है लेकिन OSI model के पास है? तो करेक्ट आंसर यहाँ पे होगा हमारा A number, session layer. TCP/IP model was developed dash the OSI model. इस क्वेश्चन का बेसिकली मतलब ये है कि जो TCP/IP model है क्या वो OSI model से प्रायर टू यानी कि पहले आया है, आफ्टर बाद में, साइमल्टेनियस टू साथ साथ, या फिर लास्ट ऑप्शन से हमारा विथ नो लिंक, दोनों में कोई लिंक ही नहीं है, कनेक्शन ही नहीं है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा ए नंबर, प्रायर टू, मतलब कि जो TCP/IP model है ये पहले आया है किससे, OSI model से। Home page is in form of, जो होम पेज होता है वो किसके किसके फॉर्म में हो सकता है? तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर होगा D number, all of the above, यानी कि वो टेक्स्ट के भी फॉर्म में हो सकता है, हाइपर टेक्स्ट के भी फॉर्म में हो सकता है और हाइपर लिंक के फॉर्म में भी हो सकता है। A collection of hyperlinked document on the internet called. जब आप इंटरनेट पे एक कलेक्शन ऑफ हाइपरलिंक्ड डॉक्यूमेंट देखते हैं तो उसे क्या कहा जाता है? WWW या फिर HTML, email या फिर लास्ट है हमारा इंटरनेट। तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ए नंबर, WWW कहते हैं a collection of hyperlinked document on the internet पे। WWW stands for, WWW का फुल फॉर्म क्या होता है इस क्वेश्चन में आपको ये बताना है। यहाँ पे हमारा राइट आंसर होगा second number, world wide web. आप सोच रहे होंगे कि ये क्वेश्चन इतना इजी है कि एग्जाम में आएगा ही नहीं। आप गलती करते हैं एग्जाम में, कई बार ऐसा होता है जिसे आप इजी समझ के छोड़ देते हैं, एग्जाम में वही आ जाता है। इसीलिए आपको सभी को पढ़ना है।
The location of a resource on the internet is given by its. Internet पर किसी भी रिसोर्स के लोकेशन को किसके द्वारा दिया जाता है? तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर होगा सी नंबर, यूआरएल के द्वारा। एग्जाम में ये भी क्वेश्चन आता है, यूआरएल स्टैंड्स फॉर, यूआरएल का फुल फॉर्म क्या होता है? फर्स्ट है हमारा यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेशन, सेकंड है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर और थर्ड है हमारा यूनिफॉर्म रिसोर्स लिंक और लास्ट है unified resource link. Correct answer यहाँ पे होगा हमारा B number, uniform resource locator. आप एग्जाम में एक चीज ध्यान दीजिएगा, लोकेशन पे क्लिक मत कीजिएगा, आपको लगेगा कि लोकेशन है लेकिन ये लोकेटर है। कुछ चीजें आपको याद करने की जरूरत पड़ती है और ये क्वेश्चन आपको याद करके जाना होगा। वेब ब्राउजर इज और आर, वेब ब्राउजर क्या है? इनमें से एक भी हो सकता है, एक से ज़्यादा भी हो सकता है, इसलिए हमने इज और आर दोनों लिखा है। राइट आंसर होगा यहाँ पे D number, all of the above, यानी कि ओपेरा, फायरफॉक्स, गूगल क्रोम, ये सभी क्या है? Web browser. X dot twenty five is, networking में एक्स डॉट ट्वेंटी फाइव का क्या मतलब होता है, क्या है? तो राइट आंसर होगा हमारा B number, protocol. Which of the following is not a network topology? इनमें से कौन सा नेटवर्क टोपोलॉजी नहीं है? तो चार ऑप्शंस आपके सामने हैं। करेक्ट आंसर होगा हमारा fourth number, peer to peer. ये क्या है? नेटवर्क टोपोलॉजी नहीं है। बाकी जो तीन है, बस, स्टार और रिंग, ये तीनों नेटवर्क टोपोलॉजी के एग्जाम्पल हैं। F T P refers to, F T P का क्या मतलब होता है? तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर होगा second number, file transfer protocol. Exam में कई बार पूछा जाता है, the port number of F T P is, file transfer protocol का पोर्ट नंबर कितना होता है? करेक्ट आंसर क्या होगा? B number, 21। What is the full form of I P V four? I P V four का फुल फॉर्म क्या होता है? तो हम आपको यहाँ पे सीधे करेक्ट आंसर बताते हैं, A number, internet protocol version 4। How long is an I P V four address? I P V four address कितना हो सकता है? तो यहाँ पे चार ऑप्शंस आपके सामने है। करेक्ट आंसर होगा बी नंबर, 32 बिट्स। लेकिन अगर आपसे एग्जाम में पूछता है how long is an I P V six address, तब आप इनमें से किस ऑप्शंस पे टिक करके आएंगे? तो राइट आंसर होगा हमारा डी नंबर, 128 बिट्स।
LAN stands for, LAN का पूरा नाम क्या होता है? Local area network, logical area network, large area network या फिर limited area network. Correct answer क्या होगा? A number, local area network. Which of this is part of network identification? इनमें से कौन सा नेटवर्क आइडेंटिफिकेशन का पार्ट है? तो करेक्ट आंसर क्या होगा? Second number, user ID. When the mail server sends mail to other mail server called, जब एक मेल सर्वर किसी दूसरे मेल सर्वर को मेल सेंड करता है तो इसे क्या कहा जाता है? तो करेक्ट आंसर होगा हमारा ए नंबर, एसएमटीपी कहते हैं इसे। तो एसएमटीपी का फुल फॉर्म क्या होता है, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछ सकता है आपको, तो आपको पता होना बहुत जरूरी है। हम आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर बताते हैं, हमारा है B number, simple mail transfer protocol होता है एसएमटीपी का मतलब simple mail transfer protocol. Port number of SMTP is, SMTP का पोर्ट नंबर कितना होता है? तो करेक्ट आंसर क्या होगा? D number, 25। MIME stands for, MIME का फुल फॉर्म क्या होता है? करेक्ट आंसर क्या होगा? D number, multipurpose internet mail extension, ये इसका फुल फॉर्म है, आप इसे जरूर याद कर लीजिएगा। 143 पोर्ट नंबर रेफर्स टू, देखिए अब इस क्वेश्चन को थोड़ा घुमा के पूछा जा रहा है कि यहाँ पे आपको पोर्ट नंबर दे दिया गया है और पूछा जा रहा है कि 143 पोर्ट नंबर जो है ये किससे बिलोंग करता है, किसका है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? सेकेंड नंबर, आई मैप का। What is the full form of BPS? Networking में बीपीएस का क्या मतलब होता है? करेक्ट आंसर है हमारा second number, byte per second. देखिए यहाँ पे जो आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है बीपीएस, ये क्वेश्चन कैपिटल में है बीपीएस, लेकिन अगर एग्जाम में ये क्वेश्चन स्मॉल में आपको देता है बीपीएस, तब इसका आंसर चेंज हो जाएगा और ये चीज आपको एकदम दिमाग में रखना है, गलती बिल्कुल भी मत कीजिएगा। यहाँ पे आपका स्मॉल के लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा bit per second. Bluetooth is a example of, जो आप ब्लूटूथ यूज करते हैं ये किसका एग्जाम्पल है? थर्ड नंबर यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा पैन का। तो एग्जाम में ये भी आपसे पूछा जा सकता है व्हाट इज अ पैन, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? Part area network, public area network, popular area network या फिर पर्सनल एरिया नेटवर्क। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? D number, personal area network होता है पैन का मतलब।
सर्वर प्रोवाइड्स, हमें सर्वर क्या प्रोवाइड्स करते हैं? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, फर्स्ट है सिक्योरिटी, स्टोरेज, बैकअप या फिर ये सभी। तो करेक्ट आंसर होगा हमारा D number, all of the above. ये सभी चीजें हमें सर्वर से मिलती है, सर्वर हमें प्रोवाइड करते हैं। The collection of network that can be joined together, अगर एक नेटवर्क का कलेक्शन ऑफ जो होता है वो एक साथ ज्वाइंड हो जाए तो उसे क्या कहेंगे? तो करेक्ट आंसर यहाँ पे होगा हमारा सेकेंड नंबर, इंट्रानेट कहते हैं कलेक्शन ऑफ नेटवर्क को that can be joined together. Which network device is use to connect two dissimilar type of network? इस क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन सा नेटवर्क डिवाइस है जो किस लिए यूज होता है, to connect two dissimilar type of network, यानी कि दो अलग-अलग टाइप के नेटवर्क को कनेक्ट करने के लिए। तो करेक्ट आंसर जो होगा यहाँ पे हमारा है फोर्थ नंबर, गेटवे का यूज करते हैं हम इस काम के लिए। Which device convert digital signal to analog signal and vice versa? इनमें से कौन सा डिवाइस है जो डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में कन्वर्ट करती है और एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में भी कन्वर्ट करने का काम करती है? इसी का मतलब होता है वाइस वर्सा। और यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर होगा second number, modem. What is the full form of modem? Exam में कई बार आपसे मॉडम का फुल फॉर्म ही पूछता है, तो यहाँ पे हम आपको सीधे करेक्ट आंसर बताते हैं ए नंबर, मॉड्यूलेटर डीमॉड्यूलेटर, ये मॉडम का फुल नेम है। इसी क्वेश्चन को आपसे एग्जाम में इस तरीके से भी पूछ सकता है, the common name for a modulator and demodulator is. Modulator और डीमॉड्यूलेटर का कॉमन नाम क्या है? तो हम उम्मीद करते हैं कि आप करेक्ट आंसर बी नंबर ही चूज कर रहे होंगे और यही हमारा करेक्ट आंसर है। मॉड्यूलेटर और डीमॉड्यूलेटर का कॉमन नाम मॉडम ही होता है। Which device is use to boost up the weak signal? इनमें से कौन सा डिवाइस है जो वीक, वीक सिग्नल को बूस्टअप करने के लिए यूज होती है? तो करेक्ट आंसर होगा हमारा repeater, A number. Node also known as, networking में नोड का क्या मतलब होता है, किस नाम से जाना जाता है? तो करेक्ट आंसर होगा थर्ड नंबर, कंप्यूटर। networking में हम कंप्यूटर को नोड भी कहते हैं।
What is the full form of MAC? MAC का फुल फॉर्म क्या होता है? Mass access control, media access control, mass access carriage या फिर लास्ट है हमारा मीडिया एक्सेस कैरेज। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? Second number, media access control का पूरा नाम है मैक का। How long is an MAC address? MAC address कितना हो सकता है? तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा? थर्ड नंबर, 48 बीट्स हो सकता है। एफएम स्टैंड्स फॉर, networking में एफएम का क्या मतलब होता है, फुल फॉर्म क्या है? तो करेक्ट आंसर होगा हमारा फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेटर। एग्जाम में ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, एएम स्टैंड्स फॉर, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन। तो ये सब चीज़ें आपको याद करने की ज़रूरत है, कुछ चीज़ें आप याद करके ही एग्जाम में करेक्ट आंसर चूज कर सकते हैं। सब चीज़ें समझी नहीं जाती तो यहाँ पे नाम है तो ये आपको याद ही करना होगा। एनआईसी स्टैंड्स फॉर यानी कि निक स्टैंड्स फॉर क्या होता है? तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा network interface card. What is the full form of WAN? Network का ही एक टाइप है वैन, डब्ल्यू ए एन, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? Wide area network. B number correct answer है। What is the full form of WiFi? आप जो वाईफाई यूज करते हैं उसका फुल फॉर्म क्या होता है? Wireless fidelity. PPP stands for, ये भी networking का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ट्रिपल पी का मतलब क्या होता है? पॉइंट टू पॉइंट प्रोटोकॉल, ये करेक्ट आंसर है। What is the full form of A R P? A R P का पूरा नाम क्या होता है? तो करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा हमारा second number, address resolution protocol. Work station also known as, networking में वर्क स्टेशन का और क्या नाम है, किस नाम से जाना जाता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ए नंबर, नोड। तो एक चीज आप याद रखिएगा, कंप्यूटर को आप वर्क स्टेशन भी बोल सकते हैं, नोड भी बोल सकते हैं networking में। Which one is not the type of computer network? इनमें से computer network का कौन सा टाइप नहीं है? तो करेक्ट आंसर क्या होगा? फोर्थ नंबर, हब। ये एक नेटवर्क डिवाइस है, ना कि नेटवर्क का टाइप। बाकी जो तीन है, लैन, वैन, मैन, ये सभी क्या है? नेटवर्क के टाइप है। इनका फुल फॉर्म एग्जाम में पूछता है तो मैंने ऑलरेडी बता दिए हैं, आपको याद रखिएगा।
Dash allocate and manage resources for a network. इनमें से कौन है जो नेटवर्क के लिए रिसोर्सेज को एलोकेट करता है और मैनेज करने का काम भी करता है? तो करेक्ट आंसर होगा हमारा second number, server. Dash are the most common medium of communication. Communication का इनमें से कौन सा सबसे कॉमन मीडियम है? फर्स्ट है हब, सेकंड स्विच, केबल्स या फिर सैटेलाइट। करेक्ट आंसर होगा हमारा third number, cables. Which device connects your computer to the internet? इनमें से कौन सी डिवाइस है जो आपके कंप्यूटर सिस्टम को इंटरनेट से कनेक्ट करती है? करेक्ट आंसर होगा सेकेंड नंबर, मॉडम। मॉडम के थ्रू आप अपने कंप्यूटर सिस्टम को इंटरनेट से कनेक्ट कर पाएंगे। A popular way to learn about computers without ever going to a classroom is called. Popular तरीका कौन सा है जिसके थ्रू आप बिना किसी क्लासरूम में गए घर बैठे पढ़ाई कर सकते हैं, कंप्यूटर की नॉलेज ले सकते हैं? तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर होगा सेकेंड नंबर, ई learning के थ्रू आप इस काम को कर सकते हैं। अगर आप हमारे वीडियो को देख पा रहे हैं, पढ़ाई कर पा रहे हैं इसके थ्रू, तो ये ई learning के थ्रू ही हो रहा है। A network topology in which all data pass through a central computer is. तो राइट आंसर यहाँ पे होगा स्टार टोपोलॉजी। ये एक नेटवर्क टोपोलॉजी है जिसके थ्रू ऑल डेटा यानी कि सारे डेटा पास होते हैं सेंट्रल कंप्यूटर में। Which of the following is not a disadvantage of wireless LAN? Wireless local area network का इनमें से कौन सा डिसएडवांटेज नहीं है? फर्स्ट है हायर एरर रेट, सेकंड है स्लोअर डेटा ट्रांसमिशन, थर्ड है interference of transmissions from different computers और लास्ट है हमारा all of the above. Correct answer होगा D number, all of the above, यानी कि ये तीनों वायरलेस लैन के डिसएडवांटेज नहीं है। What is a URL? URL क्या होता है ये mcq एग्जाम में कई बार पूछा गया है, तो हम आपको यहाँ पे सीधे करेक्ट आंसर बताते हैं D number, the address of a document और page on the world wide web. In the following list of devices which device is used in network layer? इनमें से कौन सी डिवाइस है जो नेटवर्क लेयर में यूज होती है? तो यहाँ पे चार ऑप्शंस आपके सामने हैं, स्विच, राउटर, रिपीटर्स और एप्लीकेशन गेटवे। करेक्ट आंसर होगा सेकेंड नंबर, राउटर का ही हम यूज करते हैं नेटवर्क लेयर के लिए।
HTML commonly refer to create documents for. HTML basically जो डॉक्यूमेंट क्रिएट करता है तो ये किसके लिए करता है? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा हमारा डी नंबर डब्ल्यू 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 के लिए। HTML stands for, कई बार एग्जाम में HTML का फुल फॉर्म आता है। ये क्वेश्चन मैंने एक वीडियो में बताया भी था, आज हम यहाँ पे आपका रिवीजन करा देते हैं। करेक्ट आंसर होगा A number hyper text markup language. What does ISP stand for? Networking में ISP का फुल फॉर्म क्या होता है? यहाँ पे राइट आंसर होगा D number internet service providers. What does TCP stands for? TCP का फुल फॉर्म क्या होता है? तो यहाँ पे राइट आंसर होगा third number transmission control protocol. What is a benefit of networking your computer with other computers? Basically इस क्वेश्चन का मतलब ये है कि अगर आप एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर्स में कोई भी इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं तो उसका क्या बेनिफिट होता है। तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर होगा third number, sharing of resources to cut down on the amount of equipment needed. अगर हम एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में कोई भी इंफॉर्मेशन इजीली शेयर करते हैं तो इससे जो हम इक्विपमेंट यूज़ करते हैं उसकी ज़रूरत कम हो जाती है, इससे हमारा कॉस्ट बचता है। In the internet that is accessible by outside worker, इनमें से कौन एक इंटरनेट है जो आउटसाइड वर्कर्स के द्वारा एक्सेस किया जाता है, यूज किया जाता है? करेक्ट आंसर होगा A number extranet. Network interface card और NIC is an dash device. Input, output या फिर इनपुट और आउटपुट या स्टोरेज। करेक्ट आंसर होगा थर्ड नंबर इनपुट आउटपुट, इसे कहते हैं network interface card. MAP stands for, MAP का क्या फुल फॉर्म होता है? करेक्ट आंसर यहाँ पे होगा A number mobile application protocol. BER stands for, networking में BER का क्या मतलब होता है? करेक्ट आंसर यहाँ पे होगा हमारा basic encoding rules. Which of the following is not a storage device? इनमें से कौन सा स्टोरेज डिवाइस नहीं है? करेक्ट आंसर होगा हमारा ए नंबर हब। हब एक networking डिवाइस है, ना कि storage device. SNMP is the framework for managing devices in the internet using the, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा TCP/IP protocol.
Which protocols are used for storage management? Storage management के लिए इनमें से किस प्रोटोकॉल का यूज किया जाता है? करेक्ट आंसर होगा सेकेंड नंबर SNMP। और इसका फुल फॉर्म क्या होता है ये भी आप जान लीजिए। यहाँ पे चार ऑप्शंस दिए हुए हैं। करेक्ट आंसर होगा third number, simple network management protocol. To use a simple network management system we need, अगर हम सिंपल नेटवर्क मैनेजमेंट सिस्टम का यूज करते हैं तो इसमें से किसकी ज़रूरत हमें पड़ती है? फर्स्ट है आईपी, सेकंड रूल्स, थर्ड है सर्वर्स और लास्ट है हमारा प्रोटोकॉल्स। करेक्ट आंसर होगा बी नंबर, रूल्स की ज़रूरत हमें पड़ती है अगर हम इसे यूज करते हैं तो। The main difference between SNMP v3 and SNMP v2 is, दोनों में क्या डिफरेंस होता है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन से करेक्ट आंसर हम आपको सीधे बताते हैं बी नंबर, इनहैंस्ड सिक्योरिटी। यानी कि दोनों में डिफरेंस क्या है कि एक की सिक्योरिटी दूसरे से ज़्यादा है। अब आपको ये बताना है कि दोनों में से सिक्योरिटी किसकी ज़्यादा है, कमेंट में लिख के ज़रूर बताइएगा। The structure और format of a data is called, किसी भी स्ट्रक्चर या फिर फॉर्मेट ऑफ डेटा को क्या कहा जाता है? करेक्ट आंसर यहाँ पे होगा हमारा second number, syntax. In computer network nodes are, computer network में नोड्स का क्या मतलब होता है? चार ऑप्शंस आपके सामने हैं। करेक्ट आंसर होगा D number, all of the above, ये सभी। फर्स्ट है the computer that originates the data, second है the computer that routes the data और थर्ड है हमारा the computer that terminates the data. Which of the following networks extends a private network across public network? इनमें से कौन सा नेटवर्क है जो प्राइवेट नेटवर्क को पब्लिक नेटवर्क में एक्सटेंड करता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे C number, virtual private network. इसी को शॉर्ट में कहते हैं VPN। एग्जाम में कई बार इसका फुल फॉर्म भी पूछा गया है, आप याद रखिएगा। Which of the following address is 32 bits? इनमें से कौन सा एड्रेस है जो 32 बिट्स का होता है? करेक्ट आंसर क्या होगा जल्दी से बताइए। हम उम्मीद करते हैं आपको जरूर पता होगा क्योंकि मैंने इसे बता दिया है। करेक्ट आंसर होगा हमारा third number, virtual address.
Which network is suitable for a building? किसी भी पर्टिकुलर बिल्डिंग के लिए इनमें से कौन सा नेटवर्क बेस्ट होता है, सूटेबल होता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा बी नंबर लैन, जिसका फुल फॉर्म होता है local area network. Effective storage management does not include, जो इफेक्टिव स्टोरेज मैनेजमेंट होते हैं वो किन्हें इंक्लूड नहीं करते हैं? तो करेक्ट आंसर यहाँ पे होगा हमारा डी नंबर, कनेक्शन को। A list of protocols used by a system, one protocol per layer is called, यानी कि एक लिस्ट ऑफ प्रोटोकॉल्स होता है जो किसी भी सिस्टम के द्वारा यूज किया जाता है, तो वन प्रोटोकॉल पर लेयर जो होता है उसे क्या कहते हैं? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा B number, protocol stack. Which of the following device is used to connect two system, especially if the systems use different protocols? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा सेकेंड नंबर गेटवे। क्वेश्चन ये कह रहा है कि which of the following device is used to connect two system, यानी कि दो सिस्टम को कनेक्ट करने में मदद करती है, स्पेशली इफ द सिस्टम्स, अगर सिस्टम जो है वो डिफरेंट प्रोटोकॉल्स यूज करते हैं तब हमारा करेक्ट आंसर गेटवे होगा, ये आप याद रखिएगा। द इंटरनेट इज, आप इंटरनेट यूज करते हैं तो इंटरनेट का बेसिकली क्या मतलब होता है ये आपको जरूर पता होना चाहिए। यहाँ पे हम आपको सीधे करेक्ट आंसर बताते हैं, A number, a large network of networks को ही हम इंटरनेट कहते हैं। Dash is the most important और powerful computer in a typical network. इनमें से कौन सा सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट और पावरफुल computer network होता है? चार ऑप्शंस आपके सामने है, करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे हमारा D number, network server. Which of the following communication modes support two way traffic but in only one direction of a time? ये networking का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसे ज़रूर पढ़ के जाइएगा। क्वेश्चन ये कह रहा है कि इनमें से कौन सा कम्युनिकेशन मोड है जो सपोर्ट करता है टू वे ट्रैफिक, यानी कि दोनों तरफ से उसमें कम्युनिकेशन होता है but in only one direction of a time, at a time एक ही तरफ से हो सकता है। तो यहाँ पे एग्जाम्पल है simplex, half duplex, three quarter duplex और लास्ट है हमारा फुल डुप्लेक्स। करेक्ट आंसर होगा B number, half duplex. Half duplex में एट अ टाइम एक ही तरफ से कम्युनिकेशन होता है। इसका एग्जाम्पल है वॉकी टॉकी, जो फौजी लोग यूज करते हैं जब वो एक तरफ से बात होते रहता है, जब उनका बात खत्म होता है वो ओवर कहते हैं, तब दूसरे तरफ के लोग बोलते हैं। तो क्या हो रहा है, कम्युनिकेशन तो दोनों तरफ से हो रहा है लेकिन एट अ टाइम एक ही तरफ से हो रहा है। इसका एक एग्जाम्पल ये भी हो सकता है, जो आप किसी को टेक्स्ट एसएमएस लिख के भेजते हैं तो एट अ टाइम क्या होता है, एक ही तरफ से होता है। आप एसएमएस लिख के भेजते हैं, फिर सामने वाला उसे रीड करता है, तब रिप्लाई करता है। तो ये भी उसका एग्जाम्पल है। अब हम उम्मीद करते हैं आपका कोई भी डाउट नहीं होगा। आगे बढ़ते हैं। The lowest transmission speeds are those of, इनमें से कौन सा है जिसका ट्रांसमिशन स्पीड सबसे ज़्यादा लोवेस्ट होता है, स्लो होता है? तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा D number, twisted pair wire. और आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, a modem is connected to, जो मॉडम होते हैं ये किससे कनेक्ट होते हैं? तो चार ऑप्शंस यहाँ पे भी है, telephone line, keyboard, printer, monitor. Right answer होगा हमारा A number, a telephone line, यानी कि जो मॉडम होते हैं वो टेलीफोन लाइन से कनेक्ट होते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं।